दोस्तो अगर आपको लगता है कि अपने उर्फी जाविद हमेशा विवादों में रहती हैं यानि कि उर्फी जाविद के कपड़े हमेशा ऐसे होते हैं जिनमें उनकी बॉडी नजर आती है तो फिर तो लगता है कि आपने कभी मलाइका अरोडा को ध्यान से देखा ही नहीं है मलाइका अरोडा जितनी फैशनेबल हैं उससे जादा वे अपने फैशन को लेकर कॉंट्रवर्सी में रहती हैं मलाइका अरोडा हमेशा ही ऐसी ड्रेसेज में नजर आ जाती हैं जिनमें उनकी होट बॉड़ी और उनका होट लगने का अंदास सभी को अजीब लगता है कपडों का शौट होना एक अलग बात होती है मगर उन कपडों को जिस तरह से मलाइका अरोडा केरी करती है उससे इतना तो कहा ही जा सकता है कि चाहे मलाइका अरोडा पूरे कपडों में भी ढकी हो मगर उनकी होटनेस कैमरे में कैद हो जाती है इतना ही नहीं दोस्तों मलाइका अरोडा अपने फैशन के साथ-साथ कई बार अपने स्टेट्मेंट को भी लेकर अपनी बोल्डनेस को दिखा देती है अभी कुछ दिन पहले ही मलाइका अरोडा ने अपने बेटे अरहान खान के एक पॉडकास्ट शो में अरहान की वजनालिटी को लेकर सवाल कर दिया था जिसे लेकर सोशल मीडिया पर एक बार फिर से लोगों ने मलाइका अरोडा को बहुत जादा ट्रोल किया था लोगों के इस वीडियो पर अलग-अलग कमेंट्स आये थे लोगों का यही कहना था कि मलाइका अरोडा को रिष्टो की मर्यादा रखनी चाहिए भला एक माँ खुले आम अपने बेटे से ऐसा सवाल कैसे कर सकती है मलाइका ना तो एक अच्छी पतनी बनी और मा कैसी है वो तो दिखी रहा है मलाइका अरोडा अपनी बोल्ड ड्रेसेश को लेकर हमेशा ट्रोल होती रहती है मगर इस बॉड्कास्ट के बाद अपनी बातों को लेकर भी ट्रोल हुई थी अरवाज खान से तलाग के बाद मलाइका अरोडा अरजुन कपूर को डेट कर रही थी मगर अब अरजुन कपूर के साथ में मलाइका अरोडा का ब्रेक अप हो चुका है अब इससे मलाइका अरोडा को जादा फर्क पढ़ता हो चाहे ना पढ़ता हो मगर इतना तो जरूर है कि मलाइका अरोडा लाइफ में अपने खूपसूरती और खुद को सबसे ज़ादा इंपोर्टेंस देती हैं और फैशन में हमेशा कुछ नया करती रहती है वैसे दोस्तों मलाइका अरोडा को लेकर आपका क्या कहना है आप उनको 10 में से कितने नमबर दोगे जब आप कमेंट में ज़रूर लिखें आगे की नई अपडेट्स के लिए और ऐसी खबरों के लिए चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब कर लें